मी इस रोता जैमनों ग्रांदी यहां लाइधाच्या किस अंसर में सब बंद बड़ी बिकनी पुस्तक का लेखक को तेस्ता लेखक को सुची में परनी एक नाम हूँ पावला कोहलो उनको किताब सरसथी भाषा मां अनुबाद भायको छे रह चो करोड़ पच्चास लाख प्रती बिक्रिबार गीनिस बुक अफ वर्ल्ल रिकर्ड्स मां दरीन पुगेको छे उनको नाम इब्राजिल का ठीटा ले जसले इंग्लिस मां लेखे को पनी होईना मौलिक करती तर उनको किताब नहीं संसारमा सब्बंदा बड़ी बिक्ने किताब को सुचीमा किनो रहो यो निश्चे पनी आर्थ पूर्ण प्रश्न हो यो निश्चे पनी उठनी मांचे लाई काम लागने प्रश्न हो यो निश्चे पनी जीबन बनावने चाहने हरको लागी जायज प्रश्न हो यसता प्रश्न उठेन बने हामी पनी उठनाई न यादरक्नस नकारात्मक प्रश्न उठे बने हामी पतन होंचे जुन दिनमा सकारत्मक प्रस्ण उठीं छा, प्रस्ण संगय हामी पनी उठनी गर्चू, तेसकारन प्रस्ण उठनू पनी आफो उठनू सुरुवात्व अनेरो पुझनू करता छा। पावला कोईलो को शंदर्व, शम्मंद, हमी जम्मई को लागे प्रेर न दाईज, उठन चाहाने मैंचे को लागे अउशदी सोरूप छा, अम्रित सोरूप छा, एक अदभूत कहानी हो उनको, उनी साने देखी साहित्यकार बनन चाहान थी, किनकि उनको रूची पढ़ाई मत पढ़ाई थी न, उनको रूची साहित्यमा मत्री थी, उनी साहित्य मरी मेठी पॉड़ थे, रह उनी साहित्य आफईले पने निर्मान गर थी, तर यो परीपाटी, परिवार लाई फिटिक कई मन पर देन थी, उनकी आमा बाबा ली, उनलाई गाली गरी गरी, धमकी दी दी साहित्य बाट विमुख बनाऊना खोजदाई रहे किनकी साहित्य लेखन बाट कसाई को उन्नती गरेको तेस बैला पाईएको थी नौ ब्रजिल मा तेस बैला साहित्य लेखनू बनेको साहित्य बाट उठनू बनेको अशंब प्राय थी तिसकारन उनका आमा बाबा ले अगाड़ी को कुराहियरने न हो याद रखनस अगाड़ी सहज कुराहियरने हो सामन्ने मांचे को का अनि सामन्ने मांचे ले अगाड़ी सहज ता भोगी सके पचे अब बाकी ता असहज जिन्दगी हो जलने सुरुमा सामन्ने कुरा भोग उसले पची असामन्ने कुरा असाहज कुरा भोग न बात देऊंचे। युँ प्रकरती को नियेंबू। अब आम जनताको ट्रेंड परिपाटी तेही हुँँचे। कि एण केण प्रकारेन परिस्थेती जस्तो चा तेस्ते आफलाए डालना। परिस्थेती प्रतिकूल बहाए बने उनले मनलाई प्रतिकूल बनाई हालचे। यही परिणाम सबैमा देखेंचे। कोईलो की आमा विशेशगरीर उनको लेखन प्रति बीरोट जनाव थीन। उनी मन नहीं देखिये साहित्ते पोड़न चाहन थी अंतसकरण देखिने। तरह आमा को जबरजस्ति बाभा को अस्विकरति शमग्र परिवार को असहमति को कारण उनी वकील पढ़न बात देखा है। किनकि त्यों बहला ब्रिजिल मा कानुन पढ़नो इज्जत को कुरा थी। कानुन पढ़नो पोईशो को सवाल पनी थी। कानुन पढ़नो बात छीटो आमदानी पनी हुन थी। इसकरण आमा बाभा परिवार उनलाई वकील बना रहे जाड़ने संकल्प मामा थी। खासकरई उनकी आप। उनका बाभा पनी एक एंजिनियर समाज को प्रतिश्ठित मांचे बाकोले। छारालाई समाज मा नचलने साइत्यकार बनोन चाहन देन थी। इस्वाभा भी कुरापन देखिन ज। परिपाटी अंसर। अंत तह कोईलोलाई कलेज पठाईयो उकिल बन्नको लागी। साइत्यकार बन्नको लागी। मन्न परेको विशये, मनले नखाको विशये जबरजस्ति पढ़नु परे उनली। यो पीडा उनमा छदै थी। कि मैंले मन्न परेको विशये पढ़नु परे। आधा छत बिचत को यस बाट बहिरेको थी। रो औरको आधा छत बिचत मन परेको विशये छोड़नु परेकोमा। अत्तहा उपूर्ण रूपमा तूट दै थी। विस्तार विस्तार यस तो समय आयो। उनी पूर्ण रूपमेन तूटी। कहां उकिल बन्नु परने मन्ची। आमा बाबा का शपना अनुरूप। उनीत पढ़ाई बीचाई मा छोड़ना बाद्दे भाये मानसीक रोगी भार। वकिल बन्ने मन्ची मानसीक रोगी भार पो निसके। मानसीक रोगी भापची उनले पढ़ना सकने कुरई आना। सामन्ने मैंचे जस्तों बाचन सकने कुराया आया ना, परिवार ले, उनलाई अस्पताल पुरिया उनु परियो मांसिक अस्पताल ना, मांसिक रोगी भायरत दीन हरू बिताउनु परियो उनले, परियो मांसिक अस्पताल पुरेंचे इभा मृतली, पूर्न तया उनी टूटी सके का थी, तेसरो पटक उनी अस्पताल बाठा बाइराओंदा, अब परिवार ले, आफनो गल्ती रियालाईज करें, महसूस करें, कि छोरा साहिते मा रमाऊंचन, तर हमी वकिल बनोना जान छों उसलाई, छोरा एक ठोक खोजचन, हमी उसलाई जबरजस्ती अरको ठोक बिड़ाई रहेका छों। परिणाम, आफना अनमोल छोरो, वकिल बननू कता कता, साहितेकारपनी बननू कता कता, पागलपु बने। यो दुवै आमा बाबाको लागी, ठूलो पाट थियो, सारे ठूलो कीमत चुकार, सारे ठूलो मुल्य चुकार, उनेहरले पाट सीकी, छोरालाई बौला बनार, आफले लियेका निर्णे, गलत हो भन्ने निसकर्षमा, बल्लो नियर्पु गी। तिस पचे आमा बाबाले उनलाई, जा छरा, अवा हम्रकुने बंधन चाईन आ, अवा तिमी प्रति आशा पनी चाईन, तिमी स्वस्थ उनू परि, तिमी सान्त उनू परि, तिमीर स्वास्थ नहीं अवा सबबंधा ठूलो कुरा रहयो हम्र लागी। तिसकार हम जे गरनूँ छब बेंदास करूँ हमी होट्यूँ हमी हार्यूँ यह केटा पागल हुदा हुदाई मान से एक स्वास्थे हासिल गरदा गरदाई इनले थ्यूना साइट ते लेखना धाले बेंदास निरबंद भाबर यसरी साइट ते लेख दाई ज्यादा उनको अलके मेस्ट बनने उपन्यासनन इसके यर्नूस उनकी बगन पाये मनले खाको भी से मा रता उनको मांसिक रोग्याक्षक्षमापत भाए और उनको सहिते ले बिस्तार बिस्तार बिस्तो बजारने उगट इसरी मानसिक रूप मां बिचिप्त वैसकी को मैंचे, संसार कोई एक महान साहित्यकार को रूप मां इस्थापित, उनस अभलबा। इसलिकत बाता बरन पायाना, मौका पायाना बने, महान हुनूत कता कता पागल हुँदू र्यचे। इसरी समाप्त हुन् दाइ, कसी, लेपनी वास्ता ना अगरेको, माया मारीशकीकwire, खिकता मा सक्कारेको अभास्तामा बनी। येदी मांचेले फेरी आफुन जुन चीज को लगी जन्मेक हो जुन बिसेमा थे आफन अगाद स्राध्धा चा तिसी बिसेमा डूबने हो बने सब्बंदा ठूलो मांसिक आउशदी मांसिक रोग को आउशदी तैई हो हने रगुचन पर चा याद रखनु समाज मा पनी साथ सब्बंदा ठूलो आउशदी उनी जुन चीज को लागी जन्मेक होन ती चीज को लागी प्रोट्साहित गर देन। समाज को या अमा बाबाको या परिवार को कर्त भी होनवांचे अनि मात्रे उसामने निरोगी मात्र हैन महान मांचे बनना सक्छे। कि नीके हरे एक धुंगा भेत्र जशरी मुर्ती सुष्ब्त आवस्तांबी होंच़ा हरे एक भियो भेत्र रुख così होंच़ा कि तैसले हरेक मांचे भेत्र पनी एक महा पुरुज़ शुतिरिक होंचे तेले उठाउनों, तेले चलाउनों, तेले जगाउनों को लागे, मैंचे जुल छीज को weiterhin जन्मेगों हूँ, तेहां जानोबाट कसे ली रूपनोई ने होगी, पावला को आयो हो, हामी सबय को लागे, एक दीप हो पत, प्रदीप हो, जसलिंग हामी सबय को बाटों द या तो रोज मन ले खाको भी से जिन्दगी तेसमा लगाओ रह उठा या तो मन ले नखाको भी शेमा जबर जस्तिक आप लेग लगाओ रहा है नहीं से लगाओ चुनाओ अजय दाकेओ या पजाओ अजय हळाओ नहीं से तेसरी जचित काओष लेगर heb機ी शोड़ने है विल हो चर्वाओाओ यार ऑे थासाल भी से लिल हाई लेक के वाज़ हम भी सुटनाओान बोड़ाओ को भी श्याओ बोट्सरी जचिते सा depri अवाणाओ ध कित-स।